नमस्कार, मैं मोहन दुबे, VSRS news में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं देश और दुनिया की तमाम Top Ten खबरों पर।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि लोगों को एक किफायती और विश्वसनीय भुगतान प्रणाली मुहैया कराने के लिए वित्त प्रौद्योगिकी पहल को वित्त प्रौद्योगिकी क्रांति में बदलने की जरूरत है। प्रधानमंत्री ने इन्फिनिटी मंच को संबोधित करते हुए कहा, प्रौद्योगिकी वित्त में एक बड़ा बदलाव ला रही है और पिछले साल मोबाइल से किया जाने वाला भुगतान ए टी एम कार्ड से की जाने वाली पैसों की निकासी से अधिक था। उन्होंने कहा कि प्रत्यक्ष शाखा कार्यालयों के बिना काम करने वाले डिजिटल बैंक पहले से ही एक वास्तविकता है और एक दशक से भी कम समय में ये आम हो सकते हैं। मोदी ने कहा, अब इन वित्त प्रौद्योगिकी पहल को वित्त प्रौद्योगिकी क्रांति में बदलने का समय आ गया है। वो क्रांति जो देश के हर एक नागरिक के वित्तीय सशक्तिकरण में मदद करेगी। संसद के शीतकालीन सत्र के दौरान सदन के अंदर और बाहर हंगामा लगातार जारी है। भाजपा के राज्यसभा सदस्यों ने विपक्ष के प्रदर्शन के खिलाफ गांधी प्रतिमा पर प्रदर्शन किया। विपक्ष बारह सांसदों के निलंबन पर लगातार प्रदर्शन कर रहा है। विपक्षी सांसदों की ओर से जारी अनियंत्रित व्यवहार के खिलाफ सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के सदस्यों ने भी आज शुक्रवार को संसद में धरना दिया। चक्रवात जवाद के ओडिशा और आंध्र प्रदेश के कई तटवर्ती इलाकों से टकराने की संभावना है। इस दौरान भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने सौ किलोमीटर प्रति घंटे की तेज रफ्तार से हवाएं चलने का अनुमान जताया है। तूफान से निपटने के लिए तीनों राज्यों में एन डी आर एफ की छियालीस टीमें तैनात की जा चुकी हैं। वहीं तूफान को लेकर राज्यों की तरफ से भी निर्देश जारी किए गए हैं। एन डी आर एफ के डायरेक्टर जनरल अतुल करवाल ने कहा कि जवाद से निपटने के लिए कुल छियालीस टीमों को ओडिशा, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश में तैनात किया जा चुका है। किसी भी टीम को एयरलिफ्ट करने की स्थिति में I D S को अलर्ट पर रखा गया है। अठारह और टीमों को तैयार रहने को कहा गया है। भारतीय नौसेना दिवस से ठीक एक दिन पहले नेवी के नए प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार ने प्रेस वार्ता की। इस दौरान उन्होंने कहा कि भारतीय नौसेना के पास जल्द ही हवा और पानी के अंदर चलने वाली स्वदेशी मानव रहित प्रणालियां होंगी। इसके लिए दस साल का रोड मैप तैयार है। इसके अलावा उन्होंने उत्तरी सीमाओं और Corona महामारी से उत्पन्न चुनौतियों का जिक्र किया। साथ ही कई अन्य मुद्दों पर भी उन्होंने अपनी बात रखी। उन्होंने कहा कि भारतीय नौसेना दोनों चुनौतियों से निपटने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि भारतीय नौसेना के लिए बनाए जा रहे उनतालीस युद्धपोतों और पनडुब्बियों में से सैंतीस भारत में मेक इन इंडिया के तहत बनाए जा रहे हैं, जो आत्मनिर्भर भारत के लिए हमारी खोज को दर्शाता है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने राजधानी की सुरक्षा व्यवस्था पर एक महत्वपूर्ण प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सी सी टी वी योजना के दूसरे चरण की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि हमारी सरकार बनने के सात सालों में पूरी दिल्ली में दो लाख पचहत्तर हजार सी सी टी वी कैमरे लग चुके हैं। मुख्यमंत्री ने बताया कि कैमरे सड़कों से हर पब्लिक प्लेस में लगे हैं। पूरी दुनिया में सी सी टी वी कैमरे लगने के मामले में दिल्ली नंबर वन शहर बन गया है। एक शहर में प्रति स्क्वायर मील में कितने कैमरे लगे हैं, इस मामले में दिल्ली पहले स्थान पर है। एक संस्था ने सर्वेक्षण कराया था जिसमें दिल्ली में प्रति स्क्वायर मील में अठारह सौ छब्बीस कैमरे लगे हैं। नंबर दो पर लंदन है, जहां ग्यारह सौ अड़तीस कैमरे लगे हैं। इसका मतलब ये है कि हम लंदन, न्यूयॉर्क, सिंगापुर और पेरिस इन सभी से आगे हैं। अपने बयानों को लेकर चर्चाओं में रहने वाले फिल्म अभिनेत्री पद्मश्री कंगना रनौत के काफिले को किसानों ने रूपनगर कीरतपुर साहिब मार्ग पर बूंगा साहिब के निकट रोक लिया। किसान कंगना की गाड़ियों के काफिले के आगे नारेबाजी करते रहे। किसानों का कहना था कि जब तक कंगना किसानों व पंजाबियों पर दिए गए बयानों को लेकर माफी नहीं मांगती, वो उन्हें जाने नहीं देंगे। मौके पर बड़ी संख्या में पुलिस बल भी पहुंच गया, लेकिन किसानों की बढ़ती संख्या के कारण ये नाकाफी साबित हुई। बाद में मौके को भांप कर कंगना ने किसानों से माफी मांगी। इसके बाद किसानों ने उन्हें जाने दिया। P M Gati Shakti north zone conference में सी एम योगी ने कहा कि पी एम मोदी ने देश के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े प्रोजेक्ट को गति देने के लिए गति शक्ति की शुरुआत की है। पी एम की मंशा के अनुरूप निवेश के लिए उत्तर प्रदेश में कई कार्य किए गए हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में उत्तर प्रदेश पहले चौदहवें स्थान पर था, अब दूसरे स्थान पर आ चुका है। उत्तर प्रदेश आज देश की अर्थव्यवस्था के रूप में आगे बढ़ रहा है। दो हज़ार सत्रह में जब हमारी सरकार आई थी तो प्रदेश का वार्षिक बजट केवल दो लाख करोड़ था। हमने प्रदेश के रिसोर्सेज को बढ़ाया और प्रदेश के अन्य कार्यक्रमों को आगे बढ़ाने का कार्य किया। प्रदेश की बेहतर कानून व्यवस्था ने इसमें एक बड़ा योगदान दिया। बिहार विधानमंडल के शीतकालीन सत्र का आज अंतिम दिन है। सत्र शुरू होने से पहले विपक्ष ने सदन के बाहर हंगामा किया। कांग्रेस ने जहां अफसरशाही का आरोप लगाया, वहीं पूर्व सी एम राबड़ी देवी ने मुजफ्फरपुर आंख फोड़वा कांड पर स्वास्थ्य मंत्री से जवाब मांगा। विधानसभा में कार्यवाही शुरू होते ही श्रम संसाधन मंत्री जीवेश मिश्रा ने कहा, डी एम एस एस पी को मैंने माफ कर दिया है। वहीं दोपहर में सदन में एक दिलचस्प मामला हुआ, जहां दिवंगत एम एल ए मुसाफिर पासवान का सवाल पूछा गया। बाद में बीच बचाव करते हुए विधानसभा अध्यक्ष ने कहा, गलती से छप गया होगा। बता दें कि बोचहा से वी I P के विधायक मुसाफिर पासवान की मौत चौबीस नवंबर की देर रात हो गई थी। वो लंबी बीमारी से पीड़ित थे। इसके बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव समेत कई विधायकों ने आनंद मोहन की रिहाई का मामला सदन में उठाया। वहीं गोल्ड जीतकर लौटी एम एल ए श्रेयंशी सिंह का भी सभी ने तालियां बजाकर स्वागत किया। आखिरी दिन की खास बात ये रही कि सी एम नीतीश कुमार पैदल विधानसभा पहुंचे। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव आज झांसी में अपनी रथ यात्रा लेकर पहुंच गए हैं। रथ यात्रा से पहले उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर प्रदेश की योगी सरकार पर जमकर हमला बोला। सपा प्रमुख ने कहा कि जिस तरह ममता बनर्जी ने बंगाल से बी जे पी का सफाया किया, उसी तरह यू पी से सपा बी जे पी का सफाया करेगी। अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बी जे पी के खिलाफ विकल्प बनाने को लेकर पूछे गए सवाल के जवाब में कहा, मैं ममता बनर्जी जी का स्वागत करता हूं। जिस प्रकार से उन्होंने बंगाल में बी जे पी का सफाया किया, उसी प्रकार से उत्तर प्रदेश में सपा बी जे पी का सफाया करेगी। उन्होंने कहा, भारत सरकार के जो आंकड़े हैं उनमें कम से कम ये बताना चाहिए कि भारत में महिलाओं और बेटियों पर सबसे ज्यादा अन्याय कहाँ है, वो उत्तर प्रदेश है। फर्जी एनकाउंटर में सबसे ज्यादा नोटिस अगर किसी सरकार को मिले हैं तो वो है उत्तर प्रदेश सरकार।
कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन के दौरान किसानों के मारे जाने के मुद्दों पर आज कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने मोदी सरकार को निशाने पर लिया। राहुल ने कहा कि मोदी सरकार किसानों की मौत पर असंवेदनशील है। राहुल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कांग्रेस के पास जान गंवाने वाले पाँच सौ तीन किसानों की सूची है, जबकि सरकार ने कहा कि उसके पास कोई ऐसा आंकड़ा नहीं है। सरकार चाहे तो हमसे आंकड़ा ले सकती है और ऐसे परिवारों की मदद कर सकती है। राहुल ने कहा, कृषि कानूनों पर प्रधानमंत्री ने अपनी गलती मानी है और माफी भी मांगी है, लेकिन सरकार कह रही है कि उसके पास किसानों की मौत का आंकड़ा नहीं है, तो फिर पी एम ने माफी किससे मांगी है? प्रदर्शन में करीब सात सौ किसानों की मौत हुई है। पंजाब सरकार के पास इसकी सूची है। पंजाब सरकार ने चार सौ तीन किसानों को मुआवजा दिया है। केंद्र सरकार पंजाब सरकार से मदद ले सकती है।